हेलो एवरीवन, आज की वीडियो जो है Jamia Millia Islamia के ऊपर है और यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ, अगर आपको jmi से BA LLB honours करनी है, यानी BA LLB करनी है अगर आपको, तो Eligibility Criteria क्या है और वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। एक इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ कि जामिया का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुका है, आप सभी लोगों को पता भी होगा, और बाकी यहाँ पे क्या क्या चीज़ें वो सारी डिटेल में मैं बात करने वाला हूँ। जामिया का अपना खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम लेगा BA LLB course के अंदर, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको BA LLB में एडमिशन लेना है तो सबसे पहले Number of seats कितनी है, तो नंबर ऑफ़ सीट जो है 60 सीटों पर एडमिशन होगा जामिया के अंदर BA LLB के अंदर, ठीक है। और अगर मैं फ़ीस की बात करूँ तो जामिया के एंट्रेंस एग्ज़ाम, मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम करूँ, सॉरी, जामिया की जो फ़ीस है, कोर्स की फ़ीस है वो पंद्रह हज़ार रुपये। यानी अभी तो आपको देखो, मैं आपको बता दूँ, अभी एप्लीकेशन फॉर्म तो आप फ़ी पे करोगे, ठीक है, लेकिन जब आपका एडमिशन हो जाएगा, जब आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दे दोगे, आपका फाइनल एडमिशन हो जाएगा, तब यहाँ पे आपकी जो फ़ीस होती है टोटल वो पंद्रह हज़ार रुपये आपको पे करनी पड़ेगी। वो अभी नहीं पे करनी, आपका जब एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रैक हो जाता है, जब आपको, यानी आपका जब फाइनल एडमिशन होगा तब आपको पंद्रह हज़ार देनी है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और ये एक साल की फ़ीस होती है। कोर्स की ड्यूरेशन जो है दस सेमेस्टर है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टेन सेमेस्टर यहाँ मेंशन है, यानी आपका BA LLB पाँच साल का कोर्स है, सभी को पता है, तो नॉर्मल सी चीज़ है। और यहाँ पे अगर मैं Eligibility Criteria की बात करूँ तो आप लोग ध्यान से देखो, यहाँ पे Eligibility Criteria, a candidate to the BA LLB honours अगर आपको करना है तो सबसे पहले तो आप लोग टेन प्लस टू लेवल पर पास होने चाहिए, यानी क्लास ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए। और यहाँ पे in any discipline securing the aggregate not less than fifty percent of the total mark in the core subject. देखो कोर सब्जेक्ट का मतलब आप लोग समझ सकते हो, कोर सब्जेक्ट जैसे आपका जो मेन सब्जेक्ट होता है क्लास ट्वेल्थ में, तो कोर सब्जेक्ट आप लोग यहाँ पे पचास परसेंट से नंबर कम नहीं होने चाहिए। अगर आपने फोर्टी फाइव परसेंट या फोर्टी नाइन परसेंट है और आपने BA LLB exam जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रैक कर लिया, तो तब भी आपका एडमिशन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पचास परसेंट से ऊपर आपके नंबर होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ में कोर सब्जेक्ट के अंदर। दूसरी क्राइटेरिया ये भी है कि इंग्लिश लैंग्वेज भी यहाँ पे इन्होंने कंसिडर करा है कि आपकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसके अंदर भी पचास परसेंट से ऊपर नंबर होने चाहिए। अब हो सकता है, देखो सौ नंबर का तो पेपर होता है, अब हो सकता है कुछ यूनिवर्सिटी ओ मतलब कुछ कॉलेज वालों ने, अरे सॉरी कॉलेज कह रहा हूँ, कुछ स्कूल का पेपर हो सकता है एक सौ दस या एक सौ बीस नंबर को, ये मैंने सुना है कि कुछ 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 बोर्ड है जो एक सौ दस नंबर का होता है, लेकिन मुझे जितना है वो सौ नंबर का पेपर होता है ज़्यादातर उसमें, ठीक है। अस्सी और प्लस बीस इंटरनल होता है और अस्सी एक्सटर्नल होता है। अब ये उसका बोर्ड का अलग अलग क्राइटेरिया है, ठीक है। तो यहाँ पे सौ नंबर का अगर आपका पेपर है तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इंग्लिश में अगर आपके फोर्टी फाइव नंबर है तब भी आप इनएलिजिबल हो, अगर आपके पचास नंबर या पचास से ऊपर नंबर है तो आप एलिजिबल हो। और ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, पचास परसेंटेज भी आपकी क्लास ट्वेल्थ में होनी चाहिए, इससे ऊपर होनी चाहिए, इससे नीचे नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। दोबारा बता रहा हूँ, इंग्लिश के लैंग्वेज के अंदर भी आपके पचास परसेंट से ऊपर नंबर होने चाहिए, ठीक है।
और बाकी यहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका कब होगा, तो यहाँ पे आपको पहले मैं बता दूँ बी ट्वेंटी सिक्स इसका कोड है। और BA LLB अगर आपको करनी है तो फैकल्टी ऑफ लॉ यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखी है, फैकल्टी ऑफ लॉ से होगी। आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो यहाँ पे मेंशन है, दस बजे यहाँ पे, सॉरी ग्यारह मई को आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। दोबारा से मेंशन कर देता हूँ, तो यहाँ पे मेंशन है, आप लोग देख सकते हो ग्यारह मई को आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। और जो टाइमिंग मेंशन है वो सुबह दस बजे से लेके बारह बजे तक आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, दो घंटे का पेपर होगा ग्यारह मई को, ठीक है। और बाकी यहाँ पे देखो BA LLB honours अगर आप करते हो और या BA LLB self finance करना चाहते हो, ठीक है। सेल्फ फाइनेंस की थोड़ी फ़ीस ज़्यादा है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और ज़्यादा क्या, बहुत ज़्यादा फ़ीस है उसकी सेल्फ फाइनेंस की। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टेंटेटिव डेट्स मैं आपको शेयर कर दूँ, ये टेंटेटिव है, ये आगे पीछे भी हो सकती हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुका था बीस फरवरी को, तीस मार्च जो है इसकी लास्ट डेट है। तो एप्लीकेशन फॉर्म जामिया का जो है तीस मार्च तक ओपन रहेगा। अगर आपको BA LLB करनी है तो जामिया का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दो, जो जामिया कंट्रोलर की वेबसाइट से मिल जाएगा। जामिया एंट्रेंस एग्जाम या कुछ भी सर्च करोगे, जामिया कंट्रोलर सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। तीस मार्च से पहले आपको एग्जाम ओ एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, कैसे फिल करना है आपको पता लग जाएगा। अगर आपको एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चाहिए तो भी आपको वहाँ से वेबसाइट से मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज या इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है। बाकी एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट डेट है वो ये है कि पंद्रह अप्रैल को हो सकता है आपका एडमिट कार्ड आ जाए, आगे पीछे भी हो सकता है, टेंटेटिव डेट है इसलिए, इसलिए कह रहा हूँ। ये आपको ध्यान नहीं देना। पच्चीस अप्रैल से यहाँ पे ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो जामिया कंडक्ट करवाएगा, क्योंकि देखो Jamia UG PG certificate diploma हर हर कोर्स के एग्ज़ाम जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम लेता है। तो भाई जामिया के पास टाइम भी तो होना चाहिए हर दिन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए। तो ये पच्चीस तारीख से इसे कंडक्ट करवाना स्टार्ट कर देगा, जिसमें BA LLB का जो आपका एग्ज़ाम है वो यहाँ पे ग्यारह मई को होगा, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम ग्यारह मई को होगा, ऐसा मत समझो कि छब्बीस को होगा, तो अब पच्चीस को नहीं होगा आपका एग्ज़ाम, वो ग्यारह मई को ही होगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो ग्यारह मई को आपका एग्ज़ाम है। बाकी जो मैंने ना पच्चीस तारीख, ये और भी बच्चों के यहाँ, यहाँ से जामिया कंडक्ट करवाना स्टार्ट कर देगा पेपर और भी सब्जेक्ट्स का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये ध्यान रखनी है। तो बाकी दोबारा से मैं बता रहा हूँ, जिन्होंने फॉर्म नहीं फिल करा वो तीस मार्च से पहले फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोग की कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, और इंस्टा आईडी का जो लिंक है और जो व्हाट्सअप मैसेज का जो व्हाट्सअप का लिंक है, दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। बाकी।